हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और जैसा कि आपको पता है जो NCL HEMM OPERATOR का एग्ज़ाम 29 नवंबर को होने वाला है, उसी के लिए हमारा ये क्वेश्चन का सेशन चल रहा है elementary knowledge of petrol and diesel engine से जुड़ा हुआ। तो आज हमारा ये लास्ट सेशन है। आज जो भी क्वेश्चंस हैं, जो कि 50 प्लस क्वेश्चंस हैं, इसको हम लोग हम लोग discuss कर लेंगे तो आपका पूरा जो सिलेबस है वो कवर हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले 10 प्रश्न हैं जो वाल्व टाइमिंग डायग्राम से आपके पूछे जाते हैं। तो ये प्रश्न इंग्लिश में ही है, बाकी आगे वाले प्रश्न हिंदी में है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये 10 प्रश्न अगर हिंदी में मैं ट्रांसलेट ट्रांसलेट करने लगता तो फिर वहाँ पे दिक्कत हो जाती। तो इसको आपको ऐसे ही समझना पड़ेगा, ठीक है। तो आइए देखिए, पहला प्रश्न पूछा गया है कि in a four stroke cycle petrol engine the inlet valve, यानी कि इसका कहने का मतलब ये है कि अगर फोर स्ट्रोक साइकिल का आपका पेट्रोल इंजन है तो उसमें जो इनलेट वाल्व है वो कब खुलता है, ठीक है। तो ध्यान से ऑप्शन समझिए, अभी मैं आपको इसको ऑप्शन को समझा दूंगा तो आप समझ जाएंगे कि ये क्या कह रहा है। पहला ऑप्शन दिया है open at top dead centre and close at bottom dead centre, ठीक है। यानी कि open at top dead centre का मतलब क्या है, यानी कि मान लीजिए सिलेंडर है आपका, पिस्टन जब आपका यहाँ पे टॉप डेड सेंटर पे पहुंचेगा तब आपका जो है इनलेट वाल्व खुल जाएगा। ये सही नहीं है ये वाला ऑप्शन, ये जो कह रहा है ये फर्स्ट ऑप्शन में इसको मैं बता रहा हूँ। और क्या कह रहा है कि इनलेट वाल्व क्लोज कब होगा, जब आपका पिस्टन कहाँ पर पहुंचेगा, बॉटम डेड सेंटर पर पहुंचेगा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन ये दिया है। इसी तरीके से जो नेक्स्ट ऑप्शन देखेंगे तो नेक्स्ट ऑप्शन आपको क्या दिया है, नेक्स्ट ऑप्शन दिया है open at twenty degree before top dead centre and close forty degree after bottom dead centre. यानी कि अब देखिए यहाँ पे आप समझिए क्या होगा, यहाँ पे पहला दूसरा ऑप्शन क्या करा है, open at twenty degree before top dead centre. अब देखिए यहाँ पे मान लीजिए सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर ये पिस्टन है और ये टॉप डेड सेंटर की तरफ बढ़ रहा है। ये किससे जुड़ा होगा, कनेक्टिंग रॉड से, और कनेक्टिंग रॉड से जुड़ने के बाद ये क्रैंक पिन से जुड़ा होता है और फिर क्रैंक पिन के माध्यम से क्रैंक शाफ्ट से जुड़ा होता है। तो देखिए जब पिस्टन हमारा टॉप डेड सेंटर पे पहुंचता है तो ये जो पूरी क्रैंक है ये क्या हो जाती है, एकदम सीधी हो जाती है इस तरीके से। तो यही कह रहा है कि open at twenty degree before top dead centre, यानी कि जब हमारा पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे नहीं पहुंचा रहेगा, यानी कि 20 डिग्री पहुंचने से पहले। अब ये डिग्री किसका कोण है इसको समझने का प्रयास करिए। ये जो क्रैंक इस वर्टिकल के साथ कोण बनाएगा, मैंने अभी आपको बताया कि जब टॉप डेड सेंटर पे पिस्टन पहुंचेगा तब हमारा ये क्रैंक सीधा होगा। लेकिन अगर टॉप डेड सेंटर पे नहीं पहुंचा है तो उसके पहले हमारा क्रैंक कुछ ना कुछ एंगल बनाएगा इस वर्टिकल के साथ, यानी कि एक सीधी रेखा खींच दिया जाए तो टॉप डेड सेंटर पहुंचने से पहले एक एंगल बनाएगा, वही एंगल की बात करें, क्योंकि क्रैंक ऐसा हमारा घूमता है, गोले में घूमता है, तो गोला कितने होता है 360 डिग्री का, तो ठीक जो एंगल क्रैंक बनाएगा वर्टिकल के साथ वो कितना होना चाहिए 20 डिग्री, और जब ये 20 डिग्री होगा उसी समय हमारा इनलेट वाल्व क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। यानी कि जब पिस्टन एग्जॉस्ट स्ट्रोक करे, करेगा, एग्जॉस्ट स्ट्रोक करने के लिए टॉप डेड सेंटर पर पहुंचेगा, टॉप डेड सेंटर पर पहुंचने से 20 डिग्री पहले ही ये जो है हमारा इनलेट वाल्व ओपन हो जाएगा। ये चीज़ मैं आपको इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि एक बार आप इसको समझ लेंगे तो हर क्वेश्चन में आप समझ जाएंगे कैसे हमारा वाल्व ओपन हो रहा है, कैसे बंद हो रहा है। अब देखिए अगला क्या है, open at 20 degree before top dead centre and close 40 degree after bottom dead centre. अब इसका कहने का मतलब ये है, अब देखिए जब यहाँ पे बॉटम की तरफ आएगा हमारा पिस्टन तो भी हमारा क्रैंक क्या होगा, एकदम स्ट्रेट होगा, लेकिन कहाँ पर, नीचे की तरफ। मैंने आपको सभी लेक्चर्स में समझाया हुआ है, आप फिगर यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा, एकदम नीचे। तो यहाँ पे 40 degree after bottom dead centre, यानी कि जब हमारा पिस्टन बॉटम डेड सेंटर पे होगा और उसके बाद फिर ऊपर चलना शुरू करेगा, तो जब हमारा क्रैंक 40 डिग्री का एंगल बनाएगा इस वर्टिकल के साथ, कब, जब हमारा पिस्टन बॉटम डेड सेंटर से टीडीसी की तरफ यानी कि टॉप डेड सेंटर की तरफ जा रहेगा, तब, तब हमारा जो ये इनलेट वाल्व है क्लोज हो जाएगा। यानी कि जो पूरा खेल है वो आप समझिए, जो पूरा खेल है वो किसका है, क्रैंक का है। क्रैंक जो एंगल बनाता है वर्टिकल के साथ, जितने भी एंगल की यहाँ पे बात की जाएगी वो सभी क्रैंक के एंगल की बात की जाएगी। और पिस्टन क्या है, पिस्टन हमारा ये बताएगा कि टॉप डेड सेंटर के समय एंगल बना रहा है कि बॉटम डेड सेंटर के समय एंगल बना रहा है। तो इसी तरीके के प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हालांकि ये लेवल थोड़ा सा हाई है, ऑपरेटर में हो सकता है पूछे, हो सकता है ना भी पूछे, लेकिन 10 ही क्वेश्चन हैं तो आप इसको पढ़ लीजिएगा, मैं भी पूछ भी ले तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अब इसी तरीके से आपको हर क्वेश्चन में नहीं समझाऊंगा, जब bottom dead centre top dead centre कहेगा तो आप उन सभी क्वेश्चंस को आसानी से समझ जाइएगा। तो बढ़ते हैं आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर दो सौ तीन सौ दो, ठीक है। देखिए इसमें क्या पूछा है कि in a 4 stroke cycle petrol engine the compression, यानी कि जो कंप्रेशन है वो कब शुरू होता है, तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। जो देखिए यहाँ पे दूसरे प्रश्न की अगर बात करें तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। यानी कि start at 40 degree after bottom dead centre, यानी कि जैसे ही हमारा सक्शन खत्म होगा, ठीक है। अभी वहाँ पे हमने सक्शन, सक्शन वाले स्ट्रोक में क्या देखा था, <clears throat> कि 40 डिग्री पे हमारा जो है यहाँ पे इनलेट वाल्व क्या हो रहा था, क्लोज हो रहा था। जैसे ही हमारा इनलेट वाल्व क्लोज होगा वैसे ही हमारा कंप्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो वहाँ से भी आप इस, आप अगर आपको ये नहीं पता है कंप्रेशन, तो वहाँ पिछले वाले प्रश्न अगर आपको पता है तो आप वहाँ से भी इसको कर सकते हैं कि start at 40 degree after bottom dead centre and ends at 30 degree before top dead centre. मैंने आपको सभी प्रक्रियाएं पहले ही समझा दी कि यहाँ पे जो डिग्री दिया है ये क्रैंक का कोण है और पिस्टन हमारा कहाँ पर है, टीडीसी या बीडीसी पर, उसका ये कोण जो है बता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा है in a four stroke cycle petrol engine the charge ignited at, यानी कि जो चार्ज है पेट्रोल इंजन में चार्ज के रूप में हमारा क्या होता है, चार्ज के रूप में हमारा होता है पेट्रोल और एयर का मिश्रण। तो यही पूछा है कि in a four stroke cycle petrol engine charge को कितने कब इग्नाइट किया जाता है। तो फिर आप यहाँ से पिछले वाले प्रश्न से समझ सकते हैं कि 30 degree before top dead centre, यानी कि जैसे ही भैया हमारा कंप्रेशन खत्म होगा वैसे ही तो हमारा चार्ज को इग्नाइट किया जाएगा। तो देखिए इस वाले प्रश्न में आपको कहाँ दिख रहा है, 30 degree before top dead centre कहीं दिख रहा है, तो जी पहला ही ऑप्शन है, तो सिंपल आपका पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। यानी कि पिस्टन जब टॉप डेड सेंटर पर पहुंचने वाला रहता है 30 डिग्री पहले ही, क्रैंक के कोण से 30 डिग्री पहले ही हमारा क्या जला दिया जाता है, जो चार्ज है उसको जला दिया जाता है। फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन की यहाँ पे बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 304। इसमें देखिए आपसे क्या पूछा है कि in a four stroke cycle petrol engine the expansion, यानी कि अब भैया इग्नाइट करा दिया तो एक्सपेंशन जो है वो कब स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे सिंपली पिछले वाले क्वेश्चन से आप इसको कर सकते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, यानी कि start at 30 degree before top dead centre and ends at 50 degree before bottom dead centre. तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 305। इसमें आपसे पूछा है the exhaust valve in a four stroke cycle engine, ठीक है, द एग्जॉस्ट वाल्व ओपन यहाँ पे होगा, open in a four stroke cycle petrol engine, यानी कि जो एग्जॉस्ट वाल्व है वो कब ओपन होता है, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो यहाँ पे ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। जब हमारा एक्सपेंशन खत्म होगा जस्ट उसके बाद हमारा एग्जॉस्ट वाल्व ओपन हो जाएगा। तो ओपन एट 50 डिग्री कितना हो जाएगा, open at 50 degree before bottom dead centre and close at 50 degree after top dead centre. तो उम्मीद करता हूँ कि इस तरह से क्वेश्चंस आप समझ में आ रहे होंगे। मैंने समझाया है क्योंकि हर क्वेश्चन नहीं समझाया जा सकता समय की कमी के कारण, क्योंकि आपका एग्जाम ही है एक दो दिन में। तो आप इन क्वेश्चन को अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप रट लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 306। इसमें आपसे पूछा है the inlet valve of a four stroke cycle internal combustion engine remains open for. अब देखिए यहाँ पे टोटल दे दिया है। जब पहले हमारा पूछ रहा था तो कैसे पूछ रहा था, टीडीसी के बाद कोण पूछ रहा था, या टीडीसी के पहले कोण पूछ रहा था, या बीडीसी के पहले कोण पूछ रहा था, या बीडीसी के बाद कोण पूछ रहा था। लेकिन यहाँ पे टोटल कोण पूछ दिया। आपको पता है कि जो टोटल हमारा होता है 360 डिग्री पर होता है, ठीक है।
360 डिग्री हमारा किसी भी अगर गोले का डिग्री की बात करें तो पूरा 360 डिग्री होता है। तो इसमें आपसे पूछ लिया है कि the inlet valve of four stroke internal combustion engine remains open for, यानी कि इसमें आपको पेट्रोल इंजन कोई अलग से नहीं दिया है, डीजल इंजन नहीं दिया है, लगभग एक लगभग में अप्रॉक्सीमेटली पूछ लिया कि कितने डिग्री पर हमारा क्रैंक रहेगा। 360 डिग्री में आप बताइए कि कितने डिग्री पर हमारा क्रैंक रहेगा, तब हमारा जो है क्या ओपन होगा, इंटरनल कंबस्टन इंजन, यानी कि इनलेट वाला तब हमारा ओपन होगा। तो कितना होता है यहाँ पे, सी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा 230 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 307, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 307। इसमें आपसे पूछा है in a four stroke cycle diesel engine the inlet valve. अब देखिए यहाँ पे किसकी बात हो रही है, अभी तक हम लोग किसकी बात कर रहे थे, पेट्रोल इंजन की बात कर रहे थे। अब किसकी बात की जाएगी, डीजल इंजन की बात की जाएगी। तो यहाँ पे थोड़े बहुत क्या हो जाएंगे, चेंजेस हो जाएंगे। तो अगर डीजल इंजन की बात करें तो जो इनलेट वाल्व है वो कब ओपन होता है, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। Open at 20 degree before top dead center and close at 40 degree after bottom dead center, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 308। इसमें आपसे पूछा है the fuel injection valve in a four stroke cycle diesel engine, यानी कि अब इसमें आपसे पूछा है कि फ्यूल इंजेक्शन वाल्व जो ओपन होता है। अब देखिए यहाँ पे कुछ लोग को जो है डाउट है, एक छात्र ने मेरे पास मैसेज किया था कि डीजल इंजन में कोई वाल्व नहीं होते, वहाँ पर फ्यूल इंजेक्टर होता है। तो मैंने उसको ये बताया था कि भैया देखिए डीजल इंजन में तीन वाल्व होते हैं, वो जो फ्यूल इंजेक्टर है वो भी क्या है, एक तरह का वाल्व ही है। तो डीजल इंजन में तीन वाल्व होते हैं, इनलेट वाल्व, आउटलेट वाल्व और इंजेक्शन वाल्व। इंजेक्शन वाल्व को ही इन, फ्यूल इंजेक्टर भी हम लोग बोलते हैं। तो उसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है और कन्फ्यूजन आपको होगा ही, बहुत लोग को डाउट है, बहुत से मैसेज आते हैं। तो देखिए ये इंजन है, मैं आपको पहले ही बता दूं ये इंजन है, तीन तीन साल लोग पढ़ते हैं, हम लोगों ने भी तीन साल से इंजन पढ़ रहे हैं, तब जाके मेरी इतनी चीज़ें क्लियर हो पाई हैं, ठीक है। और भी बहुत चीज़ें क्लियर है जो मैंने आपको नहीं बताई हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा चीज़ें आप पढ़ते जाएंगे उतना ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन होता जाएगा। तब भी मैंने कोशिश किया है कि आपको जितना भी टाइम मिला उस कम से कम कम समय में आपको पूरा जो टॉपिक क्लियर करा दिया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको दे दिए जाएँ। तो अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है तो होना लाजमी है, क्योंकि इंजन ऐसा ही टॉपिक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें देखिए क्या पूछा है, the fuel injection valve in four stroke engine diesel open, यानी कि जो फ्यूल इंजेक्शन वाल्व है वो कब ओपन होता है। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, opens at 15 degree before top dead centre and close at 20 degree after bottom dead centre. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दो क्वेश्चन हमारे और हैं वाल्व टाइमिंग डायग्राम से, तो इसको भी कर लेते हैं। इसके बाद आपके जो क्वेश्चन हैं वो हिंदी में आने लगेंगे, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in a four stroke cycle diesel engine the compression. Same वही वही क्वेश्चन जो पेट्रोल इंजन में पूछ रहा था वही आपका डीजल इंजन में पूछ रहा है कि फोर स्ट्रोक डीजल इंजन की बात करें तो जो कंप्रेशन है वो कब स्टार्ट होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, start at 40 degree after bottom dead centre and ends at 10 degree before top dead centre. क्या एंगल क्या है, क्या चीज़ें हैं जो मैंने आपको पहले दूसरे क्वेश्चन में समझाया, सेम वही चीज़ें यहाँ पे भी अप्लाई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 310। इसमें आपसे पूछा है in a four stroke cycle diesel engine the exhaust valve. Same वही कि एग्जॉस्ट वाल्व कब ओपन होता है, कब क्लोज होता है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा कि ओपन्स एट 30 डिग्री, यहाँ पे कर लीजिए 300, थोड़ा मिस्टेक हो गया है, opens at 30 degree before bottom dead centre and closes at 10 degree after top dead centre. तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पे सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पे देखिए डीजल इंजन एवं डीजल एवं पेट्रोल ईंधन की जो प्रणाली है उससे जुड़े प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे discuss करेंगे, यानी कि diesel and petrol fuel system से जुड़े प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे discuss करेंगे। देखिए 311 नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है मल्टी सिलेंडर इंजन में निम्न कारण से निश्चित फायरिंग ऑर्डर रखा जाता है। अब मल्टी सिलेंडर देखिए कई इंजन होते हैं जिसमें एक ही सिलेंडर होता है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा पावर हमको चाहिए होती है, जैसे कार की बात करें, ट्रक की बात करें, टिपर वगैरह की बात करें, बस की बात करें, तो वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, कई सिलेंडर वाला जो है इंजन प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि सारे जो है, मैंने इस पे एक फायरिंग ऑर्डर पे एक वीडियो भी बनाया हुआ है, तो आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। सारे जो इंजन में सिलेंडर होते हैं उनमें फ्यूल को एक एक करके जलाया जाता है, अचानक नहीं जलाया जाता, क्योंकि अगर अचानक जला देंगे यानी कि सब में एक साथ जला देंगे तो जो इंजन की पावर है एकदम अचानक जो है एकदम ज़्यादा हो जाएगी, तो कनेक्टिंग रॉड वगैरह उस फोर्स को सहन नहीं कर पाएँगे, तो क्या कर सकते हैं, टूट हो सक टूट सकते हैं और इंजन में हमारा टूट फूट हो सकती है। तो इसलिए क्या किया जाता है कि मल्टी सिलेंडर इंजन में जो फ्यूल को जलाया जाता है वो एक निश्चित क्रम में जलाया जाता है, यानी कि पहले इस मान लीजिए इस सिलेंडर में जला दिया, फिर अगले सिलेंडर में जला दिया, फिर तीसरे में जला दिया, फिर चौथे में जला दिया। ठीक है, तो इसका एक रीजन यही होता है कि क्यों मतलब ऐसा किया जाता है, क्यों एक साथ नहीं जलाया जाता। तो पहली बात मैंने आपको बताया कि एक साथ जला देंगे तो हमारा कनेक्टिंग रॉड, क्रैंक, शाफ्ट ये सब सभी टूट सकते हैं। दूसरा रीजन ये होता है कि एक अगर निश्चित जैसे चार सिलेंडर इंजन है तो इसमें एक दो तीन चार ऐसे नहीं जलाते हैं, इसमें कैसे जलाते हैं, तेरह बयालीस, तेरह बयालीस का मतलब पहले पहले वाले इंजन में पहले जलाएंगे, फिर तीसरे वाले सिलेंडर में, फिर चौथे सिलेंडर में, फिर दूसरे सिलेंडर में। ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं कंपन को कम करने के लिए, क्योंकि अगर एक निश्चित फायरिंग ऑर्डर नहीं रखेंगे तो हमारा जो वाइब्रेशन होगा इंजन में वो क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा है इंजन के वाल्व नियंत्रित होते हैं, तो पहला ऑप्शन है कैम शाफ्ट द्वारा। तो आप लोगों को इसका ऑप्शन पहले ही पता होगा, ज़्यादा मैं पूरे ऑप्शन पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। तो कैम शाफ्ट के द्वारा इंजन के वाल्व को नियंत्रित किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन सौ तेरह। इसमें आपसे पूछा है कि एक इंजन में वेपर लॉक संबंधित होता है। पहला है द्रव कणों वाले वायु ईंधन के मिश्रण की सप्लाई से, दूसरा ऑप्शन है सप्लाई लाइन में वाष्पीकरण के कारण अथवा आंशिक रूप से ईंधन की सप्लाई रोकने के लिए। तो जो वेपर लॉक है यही दूसरा वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौदह, ठीक है। इसमें आपसे पूछा है कि कार के निकास से निकलने वाले प्रदूषण को कम करने के लिए प्रयुक्त विशेष फिल्टर क्या कहलाते हैं। तो देखिए जो बड़ी-बड़ी वाहन वगैरह होते हैं, टिपर वगैरह होते हैं, यानी कि जो माल ढो ढोने वाले ट्रक वगैरह होते हैं, तो अब जो नया प्रणाली आ गई उसमें क्या करते हैं कि धुएं के जो साइलेंसर होता है उसके अंदर एक क्या लगा देते हैं, फिल्टर लगा देते हैं, जिससे जो धुआं निकलता है उसमें क्या करते हैं वो उसमें से हानिकारक गैसों को दूसरी गैसों में बदल देता है, शोषित करके कहीं ले नहीं जाता है। वो क्या करता है, केमिकल रिएक्शन होता है वहाँ पे, इस फिल्टर में ऐसा कुछ पदार्थ रहता है जिससे केमिकल रिएक्शन होता है और जो हानिकारक गैसेज हैं यहाँ से रिएक्शन करके वो थोड़ी कम हानिकारक गैसों में क्या होती हैं, परिवर्तित हो जाती हैं। तो यही आपसे पूछा कि जो प्रयुक्त विशेष फिल्टर है उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कैटलिक कैटेलिटिक कन्वर्टर कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि सेडिमेंट चैम्बर की व्यवस्था का क्या उद्देश्य है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, डीजल से भारी वस्तुओं को अलग करने के लिए सेडिमेंट चैम्बर का जो उपयोग किया जाता है और ये हमारा जो है टैंक होता है डीजल का उसमें होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा है फ्यूल ट्रांसफर पंप चलता है, यानी कि फ्यूल ट्रांसफर जो पंप होता है वो कैसे चलता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, इसको कैम शाफ्ट द्वारा जो है चलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा है आधुनिक मोटर गाड़ियों में ईंधन भरने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रणाली का उपयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है गुरुत्व भरण प्रणाली, दूसरा ऑप्शन है दाब भरण, तीसरा है निर्वात भरण और चौथा है पंप भरण प्रणाली। तो आधुनिक मोटर में जो आप पेट्रोल पंप वगैरह पर गए होंगे तो वाहन जो है भरने के लिए, ईंधन को भरने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? पंप का उपयोग किया जाता है। पंप भरण प्रणाली का जो है उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 318। इसमें आपसे पूछा है फ्यूल इंजेक्शन पंप द्वारा फ्यूल की मात्रा किस प्रकार नियंत्रित होती है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो सबसे सही ऑप्शन सही हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पे सही हो जाएगा। कंट्रोल स्लीव द्वारा प्लंजर को घुमा करके हम क्या कर सकते हैं, फ्यूल इंजेक्शन पंप द्वारा कितना फ्यूल सिलेंडर में भेजा जाना चाहिए उसको हम नियंत्रित कर सकते हैं। और देखिए यही जो होता है, यहीं से आप लोग माइलेज कम या ज़्यादा करते हैं। जैसे यहाँ पे जो माइलेज मतलब हम लोग सर्विस कराने बाइक वगैरह की जाते हैं नॉर्मल, तो क्या कहते हैं भाई माइलेज बढ़ा दो, माइलेज कम दे दे, तो वो क्या करता है, वो यहाँ पे यही काम करता है। डीजल इंजन की बात करें तो यहाँ पे भी सेम यही सिस्टम होगा, और पेट्रोल इंजन की बात करें तो वहाँ पे भी वही सिस्टम होगा। तो वो क्या काम करेगा, ऐसा सेटिंग कर देगा कि जो फ्यूल जा रहा है इंजन में वो क्या जाएगा, कम जाने लगेगा। तो कम जाने लगेगा तो एक बार में कम फ्यूल जलेगा तो ऑटोमेटिकली आपका जो बाइक का एवरेज है वो बढ़ जाएगा। लेकिन ऐसा करवाने से क्या होता है, इंजन को बहुत ही नुकसान होता है। ठीक है, क्योंकि अगर आप किसी भी बाइक का माइलेज बढ़वाते हैं तो इंजन को क्या होता है, बहुत ही नुकसान होता है। इंजन हमारा बहुत ही जल्दी क्या होता है, ख़राब हो जाता है। अब ऐसा क्यों, मान लीजिए आप ही इंसान हैं, आपको काम करना है और आपको कम खाना दिया जाए तो आप कितने दिन काम कर पाएंगे अच्छे से, नहीं कर पाएंगे, कुछ दिन में आपका शरीर कमज़ोर हो जाएगा। तो ठीक वही इंजन के साथ होता है। तो अगर आप किसी भी बाइक का, किसी भी फोर व्हीलर का माइलेज आप कभी नहीं बढ़वाएंगे। अगर आपके पास कोई बाइक है तो आप कभी ना सोचे कि माइलेज बढ़वा लें, क्योंकि उस पूरा जितना आप माइलेज बढ़वा के बचाएंगे उतना आपका इंजन जब एक बार बैठेगा तो पूरा जो है कहानी उतनी बराबर हो जाएगी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 319। इसमें आपसे पूछा है इग्निशन प्रणाली में बैटरी का क्या कार्य होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, लो टेंशन करंट देना बैटरी का काम होता है इग्निशन प्रणाली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 320। ठीक है, इसमें आपसे पूछा है सभी फ्यूल इंजेक्शन पंपों द्वारा समान मात्रा में ईंधन सप्लाई करने के लिए आवश्यक सेटिंग कहलाती है। यानी कि जैसे आप मल्टी सिलेंडर डीजल इंजन का प्रयोग कर रहे हैं तो वहाँ पे कई जितने सिलेंडर रहेंगे उतने फ्यूल इंजेक्शन पंप रहेंगे, तो समान मात्रा में अगर डीजल सप्लाई करना है तो उसके लिए क्या जो सेटिंग की जाती है उसे क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं कैलिब्रेशन। ठीक है, कैलिब्रेशन किसी भी जो है इंस्ट्रूमेंट की जब सेटिंग की जाती है तो उसको भी क्या कहते हैं, उसको भी कैलिब्रेशन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 321। इसमें आपसे पूछा है कि डिस्ट्रीब्यूटर का क्या कार्य है। पहला ऑप्शन है आपका लो टेंशन करंट को स्पार्क प्लग को देना, दूसरा ऑप्शन है बैटरी को चार्ज करना, तीसरा ऑप्शन है हाई टेंशन करंट को फायरिंग आर्डर में स्पार्क प्लग को देना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, अब इसको समझ लीजिए थोड़ा से। यहाँ पे लगा होता है डिस्ट्रीब्यूटर, और मैं आपको बता दूं जो डिस्ट्रीब्यूटर का उपयोग किया जाता है वो मल्टी सिलेंडर इंजन में ही उपयोग किया जाता है, क्योंकि वहीं पे क्या करता है, स्पार्क को बांटने की बात आती है ना। जैसे हमारा चार सिलेंडर है इस तरीके से, तो सब में भैया स्पार्क प्लग लगा होगा, सब में ईंधन को जलाना है। तो यही जो डिस्ट्रीब्यूटर है, यहाँ से जब बैटरी से करंट आएगा, ठीक है, इग्निशन कॉइल से होते हुए, तो ये क्या करेगा, यही एक, एक यहाँ से करंट को क्या करेगा, डिस्ट्रीब्यूट करेगा, बांटने का काम करेगा हर सिलेंडर के स्पार्क प्लग में। तो यही काम होता है हमारे डिस्ट्रीब्यूटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 322। इसमें आपसे पूछा है स्पार्क प्लग की पर कितने वोल्ट का करंट पहुंचता है। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, कुछ गलत जो है जानकारियाँ भी आपको होती हैं, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन सी दिया हुआ है 20,000 वोल्ट। अब आप हमसे क्या कहते मैसेज करते हैं आप मेरे पास व्हाट्सएप पे लोग कि इस चैनल में कोई दूसरा बता रहा है या आपने ये बताया था, तो मैंने आपको क्लास में क्या बताया था, 6000 से 10,000 वोल्ट, ठीक है, रिक्वायरमेंट होता है। लेकिन भैया आप देखिए यहाँ पे क्या 6000 से 10,000 वोल्ट के बीच में कोई यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया है? नहीं। तो 6000 5000 तो आपको कम से कम चाहिए ही, क्या करने के लिए, जो स्पार्क जनरेट कराने के लिए। अब उससे ऊपर वाला ऑप्शन आप मारेंगे ना, अगर किसी भी बुक में या किसी भी एग्जाम में आपको ऑप्शन नहीं दिया है तो 1000 वोल्ट, 1500 वोल्ट, 2500 वोल्ट से आप नहीं करा सकते हैं, ठीक है। तो जो 2200 वोल्ट अगर आपने कहीं पढ़ा हुआ है तो आप उसको ना मानिए, क्योंकि 6000 5000 कम से कम आपको मिनिमम वोल्टेज चाहिए स्पार्क जनरेट कराने के लिए। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आपको सबसे सही लग रहा है, 20000 वोल्ट, तो यहाँ पे क्या सही हो जाएगा, 20000 वोल्ट। और नॉर्मल अगर आपको दिया है 6000 वोल्ट से 10000 वोल्ट तो वो वाला भी ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप किसी भी तरह के एग्जाम देते हैं तो यहाँ पे ऐसे सभी ऑप्शन दिए रहते हैं। तो आपको पता है आपने पढ़ा है 45, तो 45 नहीं दिया तो भैया 44 कहीं दिया है तो और कोई ऑप्शन सही नहीं, तो आप क्या करेंगे, आप 44 ही तो मारेंगे। तो इस तरीके से आप सभी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पार्क प्लग का मुख्य भाग कौन सा है, ठीक है। स्पार्क प्लग का मुख्य भाग कौन सा है? तो पहला है ऑप्शन इंसुलेटर, दूसरा है टर्मिनल, तीसरा ऑप्शन है सेंट्रल इलेक्ट्रोड, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो स्पार्क प्लग आप निकाल कर कभी बाइक से देखिएगा, सभी यह जो इंसुलेटर यानी कि जो इंसुलेट करने का काम करता है बॉडी से, ताकि बॉडी, बॉडी में करंट ना आए, टर्मिनल होता है और सेंट्रल इलेक्ट्रोड होता है जो बीच में लगा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 324। इसमें आपसे पूछा है स्पार्क प्लग को उच्च वोल्टेज करंट मिलता है, यानी कि स्पार्क प्लग को उच्च वोल्टेज करंट कहाँ से मिलता है? तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। मैंने अभी आपको बताया डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर क्या करता है, हर सिलेंडर में का पहुंचाने का काम करता है, और डिस्ट्रीब्यूटर सही तो भैया स्पार्क प्लग में जाएगा, स्पार्क प्लग में फिर यहाँ स्पार्क होगा तो हमारा फ्यूल जलेगा। तो किससे मिलता है स्पार्क प्लग को उच्च वोल्टेज करंट कहाँ से मिलता है? तो डिस्ट्रीब्यूटर से मिलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 325, इसमें आपसे पूछा है इंजन के सभी सिलेंडरों में मिस फायर होने का क्या कारण है। ठीक है, अब देखिए मिस फायर आपका मल्टी सिलेंडर इंजन में होता है। मिस फायर मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए आपका 4 सिलेंडर इंजन है, आपने 1342 इस तरीके का आपको क्या करना है, आप पहले पहले वाले को जलाएंगे, फिर तीसरे वाले को जलाएंगे, फिर चौथे को जलाएंगे, फिर दूसरे को जलाएंगे। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि आपने आपका पहले वाले सिलेंडर का फ्यूल जला, तीसरे का जला, लेकिन चौथे में क्या हो गया, मिस फायर हो गया, कुछ दिक्कत हो गई, या तो यहाँ पे स्पार्क प्लग सही से काम नहीं कर रहा है, जो भी दिक्कत हो, तो चौथे वाले सिलेंडर का आपका जो है यानी कि कंबस्टन फ्यूल का हुआ ही नहीं, लेकिन आपका बाइक चल रहा है। क्यों? क्योंकि आपके 3 सिलेंडर ये जो है काम कर रहे हैं, या बाइक है, कार है, बाइक में तो एक सिलेंडर ही होता है, कार है तो कार आपका चलता रहेगा, लेकिन जब ऐसे ही से मिसफायर होता रहेगा तो इन 3 सिलेंडर पर क्या करना पड़ने लगेगा, एक्स्ट्रा लोड पड़ने लगेगा, तो आपका इंजन जाम हो सकता है। मिसफायर मतलब क्या, वही है कि मान लीजिए आपका 4 सिलेंडर इंजन है तो किसी 3 में अपना आपका जो है फ्यूल जल जा रहा है, लेकिन एक में आपका किसी एक में मिसफायर हो जा रहा है, यानी कि किसी एक में, किसी दो में, यानी कि वहाँ पे फ्यूल नहीं जल पा रहा है हर स्ट्रोक के दौरान, ठीक है, मिसफायर हो जा रहा है। तो यही आपसे पूछा है कि इंजन के सभी सिलेंडरों में अगर ऐसा हो रहा है, मिस फायर हो रहा है, तो इसका जो है क्या कारण है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ए तथा बी दोनों। क्या ऑप्शन क्या हो सकता है, एलटी सर्किट में तार का ढीला होना और दूसरा सीबी पॉइंट में गैप अधिक होना, तो ये दोनों कारण जो है हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 326, इसमें आपसे पूछा है बैटरी प्रयोग होने पर कार्य नहीं, बैटरी प्रयोग होने पर कार्य नहीं करता है, ठीक है, यानी कि अगर बैटरी, यहाँ पे थोड़ा सा ये दिक्कत है कि अगर बैटरी प्रयोग नहीं हो रहा है तो क्या कार्य नहीं करता है, ठीक है। बैटरी अगर बहुत दिन तक आप उपयोग नहीं करते हैं तो क्या कार्य करना बंद कर देता है, जो आपका बाइक वगैरह स्टार्ट नहीं होता है। जैसे कार की बात करें तो कार आप बहुत दिन पर खड़ी कर देते हैं तो उसके बाद उसकी बैटरी काम नहीं करती है, ठीक है। तो बैटरी प्रयोग नहीं होने पर क्या कार्य नहीं करता, यहाँ पे इसको करेक्ट करिए कि अगर बैटरी बहुत दिनों तक प्रयोग नहीं की जाती है तो कौन सा उसका पार्ट है जो काम करना बंद कर देता है, जिसके कारण हमारा जो कार वगैरह है वो स्टार्ट नहीं होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, high tension coil. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 327, इसमें आपसे पूछा है एक डीजल इंजन में ईंधन को इंजेक्ट किया जाता है, कैसे इंजेक्ट किया जाता है, तो फ्यूल इंजेक्टर के द्वारा। अगर आपसे पूछे किसके माध्यम से, तो फ्यूल इंजेक्टर के द्वारा डीजल इंजन में किया जाता है। कब किया जाता है, तो पहला ऑप्शन है कंप्रेशन स्ट्रोक के प्रारंभ में, दूसरा ऑप्शन है कंप्रेस, कंप्रेशन स्ट्रोक के अंत में, तीसरा ऑप्शन है कंप्रेशन स्ट्रोक के अंत से पहले, और चौथा ऑप्शन है कंप्रेशन स्ट्रोक के अंत के बाद में। तो अभी जब मैंने आपको compression stroke VTD valve timing diagram वाला क्वेश्चन कर रहे थे तो वहाँ पे आप ऊपर से देखिएगा क्या था, बिफोर, यानी कि top dead centre before angle एक था, देखिए वहाँ ध्यान से। तो बिफोर मतलब यानी कि कंप्रेशन स्ट्रोक खत्म होने से पहले ही क्या कर दिया जाता है, फ्यूल को इंजेक्ट करा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 328, इसमें आपसे पूछा है किसी डीजल इंजन में दहन उत्पन्न किया जाता है। पहला है स्पार्क से, दूसरा है संपीड़न से, तीसरा है ऑटोमेटिक स्टार्टर से और चौथा है घर्षण से। तो इसके लिए भी एक छात्र ने मेरे पास मैसेज किया था कि मैंने वहाँ पे उसको बताया था कि संपीड़न से संपीड़न होता है जब यहाँ पे हवा का, तो इसके दौरान ये हवा जब इसको दबाते जाते हैं तो इतनी गर्म हो जाती है, और जब यहाँ से फ्यूल इंजेक्टर से क्या करते हैं डीजल को लाते हैं तो अपने आप जो उस उष्मा के कारण जो हवा वहाँ पे गर्म हुई है डीजल उसके अंदर आता है तो हमारा जो है फ्यूल जलने लगता है। तो उस छात्र के को क्या डाउट हो गया कि जैसे पेट्रोल इंजन में स्पार्क प्लग द्वारा जलाया जाता है उसी तरीके से डीजल इंजन में फ्यूल इंजेक्टर द्वारा जलाया जाता है ईंधन को। तो भैया बिल्कुल ऐसा नहीं है, फ्यूल इंजेक्टर बस डीजल को अंदर प्रवाहित करने का, सिलेंडर के अंदर लाने का काम करता है। डीजल जलता कैसे है, तो जो हमने संपीड़न कराया है, जो इनलेट वाल्व के दौरान हमने एयर लिया था, उसके बाद उसका जो कंप्रेशन कराया है, संपीड़न कराया है, उसके फलस्वरूप, संपीड़न के फलस्वरूप जो उष्मा उत्पन्न हुई है उसके कारण हमारा डीजल जलता है, ना कि फ्यूल इंजेक्टर डीजल, डीजल को जलाने का काम करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा कि किसी डीजल इंजन में दहन कैसे उत्पन्न किया जाता है, तो संपीड़न से उत्पन्न किया जाता है। जितना अच्छा संपीड़न होगा उतना ही अच्छा हमारा डीजल जलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 329। इसमें आपसे बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि इंजेक्टर का उपयोग कहाँ पे होता है, तो इंजेक्टर का उपयोग डीजल इंजन में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा है हीट इंजन का मुख्य रूप से प्रयोग है, क्या होता है हीट इंजन। तो पहले लेक्चर, पहला लेक्चर याद करिए डीजल इंजन, जो पूरा elementary knowledge of petrol and diesel engine का है, तो पहला लेक्चर जो मैंने आपको पढ़ाया उसमें आपको हीट इंजन के बारे में बताया हुआ है। तो हीट इंजन क्या काम करता है, तो उष्मा ऊर्जा को देखिए सबसे पहले क्या होता है, chemical reaction, chemical energy change होती है किसमें, हीट एनर्जी में, यानी कि उष्मा ऊर्जा में। कैसे भैया, पेट्रोल और डीजल क्या है, केमिकल एनर्जी ही तो है, इसमें क्या है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, इन्हीं सब तत्वों से मिलकर बना होता है हमारा पेट्रोल और डीजल। तो सबसे पहले जब इंजन सिलेंडर में आता है ये फ्यूल, तो यहाँ पे केमिकल एनर्जी चेंज होती है हीट एनर्जी में, उष्मीय ऊर्जा में। लेकिन उष्मीय ऊर्जा भी हमारे कोई काम की नहीं होती क्योंकि हमको उससे कोई पावर मिल नहीं सकती। तो उसी के लिए उष्मीय ऊर्जा को फिर हमको किसमें बदलना रहता है, यांत्रिक ऊर्जा में, यानी कि मैकेनिकल एनर्जी में, ताकि हम उससे कोई मशीन चला सकें, कोई चीज़ यूज कर सकें। तो वही काम करता है हमारा। तो हीट इंजन का मुख्य रूप से क्या होता है, उष्मा ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 331। इसमें आपसे पूछा है निम्न में से कौन इंजेक्टर का कार्य नहीं है। पहला ऑप्शन है छिड़के ईंधन को जलाना, ध्यान से चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए। दूसरा है उच्च दाब पर गैस से भरे सिलेंडर में प्रवेश करने के लिए डीजल को बाध्य करना। तीसरा है सिलेंडर में नन्हे कणों के रूप में डीजल को प्रवेश कराना। चौथा ऑप्शन है अति उच्च ताप को सहन करते हुए सिलेंडर के भीतर काम करना। देखिए ये जो तीनों काम है ये इंजेक्टर के हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा प्रेशर के बाद भी सिलेंडर में डीजल को प्रवेश कराता है।
नन्हे कणों के रूप में प्रवेश कराता है ताकि जो पूरा भी पार्ट है एक एक कण उसका क्या हो, डीजल का जल सके और हमारे इंजन की इफिशियंसी बढ़ सके। तीसरा है डीजल के इंजन के जो अंदर है बहुत ही ज़्यादा ताप जनरेट होता है, करीब लगभग 600 डिग्री 700 डिग्री डीजल इंजन की बात करें जनरेट होता है। तो उस उच्च ताप पर उच्च ताप को सहन करते हुए भी क्या करता है, डीजल के अंदर काम करता है। यही पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, छिड़के ईंधन को जलाना। मैंने आपको पहले वाले क्वेश्चन में बताया इसके पहले कि इंजेक्टर फ्यूल को जलाने का काम नहीं करता है। ध्यान से इस बात को गांठ बांध लीजिए कि डीजल इंजन में जो फ्यूल इंजेक्टर होता है ये फ्यूल को जलाने का काम नहीं करता है भैया, बस इसका काम है कि डीजल को सिलेंडर के अंदर पहुंचा देना, इंजेक्ट करा देना फुहार के रूप में। जलता वो खुद ही है, संपीड़न के दौरान जो उष्मा उत्पन्न हुई है डीजल हमारा उसी से जल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीजल इंजन की अधिकतम और न्यूनतम गति को व्यवस्थित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो किसका उपयोग किया जाता है? गवर्नर का उपयोग किया जाता है। गवर्नर क्या करता है कि लोड के अनुसार जब हमको <clears throat> ज़्यादा फ्यूल की सप्लाई चाहिए तो ज़्यादा सप्लाई देता है, और जब लोड अगर कम है, इंजन हमारा कम गति पर चलाना है तो कम सप्लाई देता है, हाई गति पर चाहिए तो हमको ज़्यादा सप्लाई देता है। यानी कि मेनली क्या काम करता है, फ्यूल की सप्लाई को नियंत्रित करने का काम करता है। अब फिर आपको यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है कि भैया फ्यूल इंजेक्ट जो इंजेक्टर से जाता है फ्यूल, वो तो फ्यूल इंजेक्टर द्वारा जो डीजल सिलेंडर में फ्यूल जाता है वो कैसे जाता है, फ्यूल इंजेक्टर से, तो वो नियंत्रित नहीं करता है, उसका काम है बस पहुंचाना। अब फ्यूल इंजेक्टर में जो आता है फ्यूल वो कहाँ से आता है, वो गवर्नर से आता है। तो गवर्नर जितना यहाँ से भेजेगा वही फ्यूल इंजेक्टर क्या करेगा, सिलेंडर के अंदर पहुंचाएगा। तो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन मैं समझ सकता हूँ सभी चीज़ें, लेकिन जितना आपको पढ़ाया गया उस पर अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो आपका जो है HEMM OPERATOR में आपका सिलेक्शन इस टॉपिक से तो नहीं रुकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 333, इसमें आपसे पूछा है डीजल टैंक में सेडिमेंट चैम्बर बना होता है। तो अभी एक क्वेश्चन में और हमारा सेडिमेंट चैम्बर आया था, तो कहाँ पर बना होता है, तो निचले तल पर बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इंजेक्टर पर किया जाने वाला टेस्ट है, पहला ऑप्शन है leak test, pressure test, spray test, ये सभी। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये सभी। आपको पता है कि जो क्वालिटी कंट्रोल का मैनेजमेंट होता है, ठीक है, जैसे आप किसी इंडस्ट्री में जाते हैं तो हर एक management, production management, coal handling department, इसी तरीके से क्वालिटी कंट्रोल एक मैनेजमेंट होता है। जो DIPLOMA वाले छात्र होंगे वो जानते होंगे। क्वालिटी कंट्रोल मैनेजमेंट में क्या होता है, किसी भी चीज़ को, यानी कि मान लीजिए बाइक है, बाइक हमको क्या करना है, आपको पता है बाइक के क्या है, सभी पार्ट्स अलग-अलग बनते हैं। ऐसा तो है नहीं कि एक बाइक इकट्ठा बना दिया जाता है, सभी पार्ट्स इसके अलग-अलग बनाते हैं, उसके बाद उसको असेंबल करके जोड़ करके एक बाइक बनाई जाती है, ठीक है। तो इन सभी पार्ट्स को जोड़ने से पहले उसकी क्वालिटी कंट्रोल द्वारा उसकी बहुत ही अच्छे तरीके से टेस्टिंग की जाती है, उसके बाद उस पार्ट को बाइक में लगाया जाता है। तो ऐसे जैसे इंजेक्टर है, तो इंजेक्टर हमको लगाना है इंजन में, तो इसकी हर तरीके का टेस्ट किया जाएगा, सब टेस्ट में जब ये पास हो जाएगा तब इसको इंजन में लगाया जाएगा। तो ये आपसे पूछा है कि कौन-कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो ये सभी टेस्ट जो है किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 335। इसमें आपसे पूछा है डीजल फिल्टर बना होता है कागज, महीन तार की जाली, नमदा, तो इन सभी से जो है बना होता है, इसमें कुछ खास है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा फिल्टर को साफ करने के लिए हवा का दबाव देते समय गंदगी अंदर ना आ जाए, इसके लिए क्या प्रयोग करते हैं? तो इसके लिए प्लग का जो है प्रयोग किया जाता है। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 337। इसमें आपसे पूछा है ट्रैक्टर में लगाया गया फिल्टर किस प्रकार का होता है। ट्रैक्टर में जो डीजल है हमारा, डीजल से चलता है ट्रैक्टर, तो इसमें जो फिल्टर लगाया जाता है वो किस प्रकार का होता है? तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पे सही हो जाएगा, पेपर फिल्टर का जो है उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 338, छह सिलेंडर इंजन में फायरिंग आर्डर होता है, यहाँ पे भी कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका यहाँ भी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो 15 36 24, आप ऐसे याद रखिए, 15 36 24। फोर सिलेंडर की बात करें तो 13 42, तीन सिलेंडर की बात करें तो 1 2 3 और 1 3 2, दोनों हो सकता है। आप गूगल पे भी सर्च करके देख लीजिए। अब यहाँ पे मैंने 1 2 3 बताया है, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ लड़के कमेंट करेंगे कि सर 1 3 2 होता है। तो तीन सिलेंडर अगर इंजन की बात करें तो आप यहाँ पे कोई भी फायरिंग ऑर्डर रख सकते हैं। अगर एकदम एक्यूरेट की बात करेंगे तो आपको 1 3 2 रखना है। फोर सिलेंडर इंजन में एकदम जो परफेक्ट है वो क्या है, 13 42 है। सिक्स सिलेंडर इंजन में जो एकदम परफेक्ट है वो क्या है, 15 36 24 है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 339। इसमें आपसे पूछा है हीटर प्लग कहाँ फिट किए जाते हैं? तो हीटर प्लग कंबस्टन चैम्बर में फिट किए जाते हैं। अब भैया हीटर प्लग क्या है? अब देखिए मैं आपको बताता हूँ कि जैसे बहुत बड़ा इंजन है, ठीक है, जैसे बड़ी बड़ी इंडस्ट्री में बहुत बड़े बड़े इंजन उपयोग किए जाते हैं, तो वहाँ पे जैसे डीजल इंजन है तो वो गर्म ही नहीं होता इतनी जल्दी। अब उसका बड़ा पूरा सिलेंडर है तो इतनी जल्दी गर्म ही नहीं होता, यहाँ पे वो हीट ही नहीं जनरेट हो पाती कि कंप्रेशन जब हमारा हो, यहाँ से डीजल आए तो हमारा ये जलने लगे, ठीक है। छोटे इंजन में तो नॉर्मली आपको तुरंत इंजन गर्म हो, हो जाता है और तुरंत हमारा जलने लगता है, लेकिन जब बड़े बड़े इंजन, इतना बड़ा बड़ा उसका सिलेंडर होता है और उसमें पिस्टन जाता है तो वो उतनी हीट ही नहीं जनरेट कर पाता है कि हमारा यहाँ से जब कंप्रेशन स्ट्रोक में पहुँचे, क्योंकि आपको पता है डीजल इंजन में जो पूरा खेल होता है वो उष्मा का ही होता है। जब हम लोग यहाँ पे वायु का संपीड़न कराते हैं उसके, उससे जो उष्मा उत्पन्न होती है उसी से हमारा हीट डीजल जलता है। तो यहाँ जो बड़े बड़े इंजन है वो गर्म ही नहीं हो पाते हैं, तो स्टार्ट ही नहीं होते हैं, स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है डीजल इंजन में। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो बड़े बड़े इंजन है उसके सिलेंडर में बनाते समय ही यहाँ पे अलग से एक हीटर प्लग लगा दिया जाता है। हीटर प्लग में ऐसा अरेंजमेंट रहता है कि यहाँ से हम लोग हीट देते हैं तो पूरा जो सिलेंडर है वो क्या किया हो जाता है, गर्म हो जाता है।
उसके बाद फिर इंजन को स्टार्ट किया जाता है तो हमारा इंजन आसानी से स्टार्ट हो जाता है। तो पहली बात आपको ध्यान रखना है, हीटर प्लग कहाँ लगाया जाता है, कंबस्टन चैम्बर में। क्यों लगाया जाता है, तो इसलिए कि जो बड़े बड़े इंजन है, छोटे इंजन में इसका उपयोग नहीं किया जाता है। फिर से मेरी बात ध्यान से सुन लीजिए, नहीं तो फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। छोटे इंजन में इसका उपयोग नहीं किया जाता है, लेकिन बड़े इंजन में बड़े बड़े सिलेंडर होते हैं तो वहाँ पे वो इतनी जल्दी गर्म नहीं हो पाते हैं, जिससे उनकी स्टार्टिंग में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो हम लोग क्या करते हैं, इस हीटर प्लग द्वारा पहले ही थोड़ी सी हीट देते हैं, वो जिससे क्या होता है हमारा पूरा सिलेंडर क्या होता है, गर्म हो जाता है। उसके बाद हम लोग बड़े-बड़े इंजन को स्टार्ट करते हैं तो हमारा इंजन आसानी से स्टार्ट हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपका ये जो कन्फ्यूजन है, ये हीटर प्लग क्या है, कंबस्टन चैम्बर में कैसे, ये टॉपिक जो है क्लियर हो गया होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 340। इसमें आपसे पूछा है इंजेक्शन प्रेशर अधिक होने का क्या कारण हो सकता है। ठीक है, तो पहला है नोजल वाल्व का जाम होना, दूसरा है स्प्रिंग वाल्व स्प्रिंग टूटी होना, तीसरा ऑप्शन है एयर लॉक और चौथा ऑप्शन है नोजल वाल्व कटा होना। तो सिंपल कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। भैया इंजेक्शन प्रेस, प्रेशर अधिक कब होगा, भैया आप पाइप वाइप से कभी आप लोगों ने फूल वगैरह सींचा होगा, जब प्रेशर नहीं बनता तो आप क्या करते हैं, पाइप के जो एक, एक तरफ क्या कर देते हैं, हल्का सा हाथ से दबा देते हैं तो प्रेशर दूर तक जाता है ना, ध्यान से समझिएगा। तो ठीक वही काम है, जब इंजेक्शन वाल्व जाम हो जाता है तो जब उस जगह कम हो जाती है यहाँ से और प्रेशर आपका वही है, तो यहाँ से क्या होता है, इंजेक्शन जो प्रेशर है बहुत ज़्यादा अधिक हो जाता है, यानी कि जो यहाँ पे फ्यूल आता है डीजल, उसका प्रेशर जो है बहुत अधिक हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 341 कि ब्लीडिंग होता है, यानी कि जो ब्लीडिंग है वो क्या होता है, तो डीजल सिस्टम में फंसी हवा को बाहर निकालने का काम जो है ब्लीडिंग कहलाता है। ठीक है, और एयर ब्लीडिंग कहाँ पे उपयोग किया जाता है, एयर ब्लीडिंग पूछे तो एयर ब्लीडिंग वहाँ पे हाइड्रोलिक जो हमारे ब्रेक है वहाँ पे उपयोग किया जाता है। वहाँ पे भी हम लोग क्या करते हैं, जो हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम रहता है वहाँ से हवा को निकालने का काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 342। इसमें आपसे पूछा है न्यूमेटिक गवर्नर के साथ इनलेट मैनिफोल्ड में लगी रहती है। अब देखिए गवर्नर कई तरह के होते हैं, dead weight type, pneumatic type, pump type, कुछ भी हो सकते हैं। तो न्यूमेटिक गवर्नर के साथ इनलेट मैनिफोल्ड में क्या लगी होती है आपको बताना है। तो क्या लगी होती है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, प्लंजर जो है लगा रहता है। अब प्लंजर में भी डाउट होगा, प्लंजर क्या होता है, देखिए जैसे पिस्टन है, पिस्टन हमारा कम चौड़ा होता है, तो इस कम चौड़ा है तो हम लोग इसको पिस्टन बोल देंगे, लेकिन जो प्लंजर है क्या ज़्यादा चौड़ा होता है इस तरीके से, यानी कि पिस्टन होता है पिस्टन से ज़्यादा चौड़ा होता है, जिसी को क्या बोलते हैं, प्लंजर बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 343। इसमें आपसे पूछा है डीजल इंजन में डीजल का प्रक्षेपण इंजेक्शन प्रारंभ होता है, तो टीडीसी से पहले, फिर से वही क्वेश्चन, तो कहाँ से टीडीसी यानी कि टॉप डेड सेंटर हमारा पिस्टन पहुंचने से पहले ही क्या होता है, इंजेक्शन जो है प्रारंभ हो जाता है। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 344 इसमें आपसे पूछा है यदि किसी स्पार्क प्लग में ज्वलन नहीं होता है तो इसका क्या कारण है। पहला ऑप्शन दिया है स्पार्क प्लग में स्पार्क प्लग की टिप पर कार्बन जमा हुआ है। दूसरा ऑप्शन क्या है, दूसरा ऑप्शन है कमजोर इग्निशन कॉइल, तीसरा ऑप्शन है दोनों, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन आपको उसमें दिया होगा, ठीक है, तो यहाँ पे पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, स्पार्क प्लग की टिप पर कार्बन जमा होना, क्योंकि कमजोर इग्निशन कॉइल, इग्निशन कॉइल जो कमजोर या मजबूत होने से कोई मतलब नहीं होता है। इग्निशन कॉइल कमजोर होता भी नहीं है, जब इग्निशन कॉइल हमने बना दिया तो कमजोर कैसे होगा। तो सबसे जो परफेक्ट रीजन की बात करें वो हमारा यही हो जाएगा कि स्पार्क प्लग की टिप पर क्या हुआ है, कार्बन अगर जमा हुआ है तो हमारा जो है स्पार्क प्लग में ज्वलन नहीं होता है। कभी तभी देखिए हम लोग बाइक वगैरह में खोल खोल के बीच में क्या करते हैं, स्पार्क प्लग को क्या करते हैं, साफ करने का काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा है मोटर गाड़ी में स्पार्क प्लग कब स्पार्क उत्पन्न करता है। तो सेम वही बात है, कब स्पार्क उत्पन्न करता है, तो कंप्रेशन स्ट्रोक के अंत में जो है स्पार्क उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 346, ठीक है, इसमें आपसे पूछा है पावर स्ट्रोक में पिस्टन चलता है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, अंदर से बाहर की ओर। भैया ये, ये सिलेंडर है, पिस्टन जब यहाँ पे जैसे ही फ्यूल का दहन होगा तो कहाँ से चलेगा, नीचे की तरफ आएगा, यानी कि अंदर से बाहर की तरफ चलता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 347, इसमें आपसे पूछा है पेट्रोल का ज्वलन गुण किसके द्वारा व्यक्त किया जाता है। तो पेट्रोल का जो ज्वलन गुण है, जैसे आपका मान लीजिए आप ही कोई हैं तो आपकी कोई ना कोई विशेषता है कि जैसे आप पढ़ने में बहुत तेज हैं या आप कोई स्पोर्ट्स बहुत अच्छा खेलते हैं, तो ये क्या है, आपका गुण है। तो इसी तरीके से जब पेट्रोल का गुण बताना होता है तो उसको किसके द्वारा व्यक्त किया जाता है, उसको ऑक्टेन संख्या द्वारा व्यक्त किया जाता है। जैसे तीन तरह का पेट्रोल अगर आपसे रख दिया जाए, जैसे तीन आदमी हैं तो हम लोग बताएंगे कि भैया ये, ये बहुत अच्छा क्रिकेट खेलते हैं, ये बहुत अच्छा हॉकी खेलते हैं, या ये बहुत अच्छा पढ़ाई करते हैं। तो ठीक उसी तरह तीन टाइप का पेट्रोल आपके पास रख दिया जाए, एक दो तीन, तो हम बताएंगे कि इसकी ऑक्टेन संख्या इतनी है, इसकी ऑक्टेन संख्या इतनी है और इसकी इतनी है। तो पेट्रोल के जो डीजल ज्वलन गुण को किसके द्वारा व्यक्त किया जाता है, ऑक्टेन संख्या के द्वारा व्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डीजल इंजन का सीटेन नंबर निम्नलिखित में से किस चीज़ की माप है। अब देखिए जैसे पेट्रोल का ज्वलन गुण ऑक्टेन नंबर, वैसे ही डीजल का जो आ, जो है ज्वलन गुण या जलने की सरलता, वो उसको क्या उन बताता है, सीटेन नंबर। तो सीटेन नंबर ध्यान से समझिए, ऑक्टेन नंबर कहीं आ जाए तो पेट्रोल, सीटेन नंबर कहीं आ जाए तो डीजल। तो डीजल का जो सीटेन नंबर है वो क्या बताता है, तो ईंधन की जलने की सरलता है, यानी कि बहुत कितनी आसानी से हमारा जो डीजल जलता है उसी को हमारा क्या करता है, उसी को हमारा सीटेन नंबर व्यक्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 349, इसमें आपसे पूछा है तीन सिलेंडर टू स्ट्रोक इंजन में फायरिंग क्रम क्या है। अब यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, कुछ लोग कहते हैं एक दो तीन, कुछ लोग कहते हैं एक तीन दो, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि तीन सिलेंडर इंजन में इतना कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। आप ये भी सही है, ये भी सही है, आप गूगल करके देख लेना, आपके पास कोई स्टैंडर्ड बुक होगी तो आप वो भी देख लेना, ठीक है, कि कौन सा फायरिंग ऑर्डर सही है। तो एक दो तीन में भी चला सकते हैं, एक तीन दो में भी चला सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑप्शन ए दिया है, ए और बी दोनों आपके यहाँ पे सही हो जाएगा। अब आप एग्जाम में देख लीजिएगा कौन सा ऑप्शन सही होगा। और अगर ऐसा हो जाता है कभी ये दोनों ऑप्शन दे देता है तो आपको एक तीन दो वाला ऑप्शन टिक करना है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपको क्या करना है, सही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा है वाल्व और लाक क्या होता है। पहला ऑप्शन है वाल्व को किसी विशेष उद्देश्य से एक स्थिति में फिक्स कर देना। दूसरा ऑप्शन है इंजन चलाते समय वाल्व का काम करना बंद कर देना। तीसरा ऑप्शन है वाल्व द्वारा एग्जॉस्ट गैसों को सिलेंडर में ही रोक लेना। और चौथा ऑप्शन है वाल्व को अपने स्थान पर दबाए रखने के लिए प्रयुक्त, प्रयुक्त स्प्रिंग को रोके रखने के लिए प्रयुक्त जो पार्ट होता है वही क्या कहलाता है, वही वाल्व लॉक कहलाता है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा है पिस्टन एवं फ्लाई व्हील की गति के संबंध में एक आईसी इंजन में वाल्वों के खुलने और बंद होने को क्या कहते हैं। तो सिंपल वाल्व टाइमिंग कहते हैं। और इसी के द्वारा हम लोग क्या बनाते हैं, डायग्राम बनाते हैं। मैंने आपको जो pdf दिया है इसमें ये डायग्राम बना के जो है दिखाया भी गया है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है डीजल की गुणवत्ता को निरूपित करने वाला मात्रक है। तो मैंने आपको पहले ही बताया पेट्रोल की गुणवत्ता कौन निरूपित करता है, ऑक्टेन नंबर। और डीजल की बात करें तो डीजल की गुणवत्ता को कौन निरूपित करता है, सी टेन नंबर। यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे इसमें पूछा है कि तीन सौ तिरपन में एक इंजन में फायरिंग क्रम निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है arrangement of cylinder, design of crankshaft, number of cylinder, all of these. तो देखिए सबसे मेरे हिसाब से जो लगता है, ठीक है, मुझे जो लगता है, मैंने, मैंने अभी तो अरेंजमेंट ऑफ सिलेंडर और नंबर ऑफ सिलेंडर दोनों पर निर्भर करता है, ठीक है। लेकिन जो ये मैंने क्वेश्चन लिया है कि स्टैंडर्ड बुक से लिया है, उसमें क्या दिया गया है, नंबर ऑफ सिलेंडर, यानी कि कितने सिलेंडर हैं इस पर निर्भर करेगा इंजन का फायरिंग ऑर्डर, ठीक है। देखिए अगर मेरा आप मोटिव लेंगे तो ये दोनों, दोनों ऑप्शन होने चाहिए, लेकिन ये मैंने एक स्टैंडर्ड बुक से लिया है, अच्छी बुक से ये क्वेश्चन लिया हुआ है, इसलिए इसको मैं गलत साबित नहीं कर सकता। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, नंबर ऑफ सिलेंडर, यानी कि तीन सौ तिरपन का जो ऑप्शन नंबर आपका क्या सही हो जाएगा, सी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। तीन सौ तिरपन का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी सही हो जाएगा। लेकिन मेरे हिसाब से आप यहाँ पे सभी ऑप्शन कर लीजिए, ऑप्शन नंबर डी सही कर लीजिए, क्योंकि इंजन में जो फायरिंग क्रम होता है वो arrangement of cylinder, design of crank और नंबर ऑफ सिलेंडर, इन तीनों पर निर्भर करता है, ठीक है। तो ये बुक में क्वेश्चन गलत भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन बुक में ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है, लेकिन आप यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही करिए। तीन सौ तिरपन का ऑप्शन नंबर डी आप यहाँ पे सही कर लीजिए कि एक इंजन में फायरिंग क्रम किस पर निर्भर करता है, तो अरेंजमेंट ऑफ सिलेंडर पर भी निर्भर करता है, डिजाइन ऑफ क्रैंकशाफ्ट पर भी निर्भर करता है, नंबर ऑफ सिलेंडर पर भी निर्भर करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही है, कंफ्यूज नहीं होना है। इंजन में फायरिंग क्रम किस पर निर्भर करता है, तो इन सभी चीज़ों पर जो है निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 354। इसमें आपसे पूछा है आईसी इंजन में इनलेट वाल्व का साइज आउटलेट वाल्व की अपेक्षा होता है। तो आउटलेट वाल्व की अपेक्षा क्या रहता है, बड़ा रहता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एयर आ सके और ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन आ सके, तो हमारा जो फ्यूल है वो अच्छे से बर्न कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन की और आज के टॉपिक की लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा है डीजल इंजन में हवा को चार्ज किया जाता है, तो एक छात्र ने यह भी क्वेश्चन पूछा था, तो उसमें इनलेट वाल्व से किया जाता है, मैंने आपको बताया है इनलेट वाल्व से एयर आती है, एग्जॉस्ट वाल्व से बाहर जाती है, आउटलेट वाल्व से बाहर जाती है, और इंजेक्शन पंप द्वारा जो है इंजे, सॉरी इंजेक्टर द्वारा जो है क्या आता है, डीजल आता है। ठीक है, डीजल इंजन की बात करें तो एक छात्र ने मेरे पास मैसेज किया था कि डीजल इंजन में एक ही वाल्व होता है, इंजेक्शन वाल्व होता है, उससे हवा आती नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। इनलेट वाल्व से हवा आती है, आउटलेट वाल्व से धुआं बाहर जाता है और इंजेक्शन वाल्व से हमारा डीजल आता है। तो इसी के साथ जो हमारा ये टॉपिक है ख़त्म होता है। तो सबसे पहले आपको बेस्ट ऑफ लक ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि आपका जो है एग्ज़ाम अच्छा से अच्छा हो और आप क्या हो एनसीएल के हेम ऑपरेटर में सेलेक्ट हो। और मैं आपको ये भी कहूँगा कि आप अपना जो है कभी भी पढ़ाई बंद मत करिए। ऐसा नहीं कि ऑपरेटर में आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप अपनी पढ़ाई बंद कर देते हैं, क्योंकि ऑपरेटर का एग्ज़ाम है, बहुत ही छोटा एग्ज़ाम है ये, तो ये यहीं पर आपकी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो जाती है। अगर आपके पास मौके हैं, अगर और की एज अभी आपकी कम है, तो आप क्या कर सकते हैं, और भी ज़्यादा जो है एग्ज़ाम दे सकते हैं। ठीक है, तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो NCL HEMM OPERATOR से जुड़ी हर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, अब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।